Hello friends, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न history से एंग्लो सिख वार। गाइस अभी तक मॉडर्न history से हमने क्या क्या डिस्कस करा है मैं आपको एक बार बता देता हूँ, फिर आप इस टॉपिक के साथ अपने आप को अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। देखिए फर्स्ट सेशन में हमने डिस्कस किया था एडवेंट ऑफ यूरोपियंस। वहाँ पर हमने देखा था बहुत सारी यूरोपियन कंपनीज हमारे भारत में आती हैं और देन ब्रिटिशर्स और जो फ्रांस की जो कंपनी है वो आपस में बैटल लड़ती है और ब्रिटिशर्स अपने आप को यहाँ पर सक्सेसफुल एस्टेब्लिश कर पाते हैं। देन हमने सेकंड सेशन में डिस्कस किया था जो ब्रिटिशर्स बंगाल को कंक्वेस्ट मतलब बंगाल को जीतते हैं। देन एंग्लो मैसूर वार्स, जो मैसूर वाला एरिया है वो भी जीत जाते हैं। फोर वार होती है यहाँ पर, आ, दो हैदर अली के साथ होती है, दो टीपू सुल्तान के साथ होती है। देखिए जो ब्रिटिशर्स थे वो बहुत ही चालाक थे, मतलब यहाँ पर मैं ये वर्ड यूज़ इसलिए कर रहा हूँ, देखिए फोर वार होती है और जब भी ब्रिटिशर्स ने वार लड़ी हैं, जैसे हम बात करें battle of Plassey, battle of Buxar, या फिर फ्रांस के साथ कर्नाटक की वार्स हुई हैं, या फिर ये एंग्लो मैसूर वार्स है, उसके बाद हमने डिस्कस किया था मराठा वार। तो ये सारी की सारी वार्स में ब्रिटिशर्स क्या करते थे, मान लीजिए कि फर्स्ट वार हुई और फर्स्ट वार में ब्रिटिशर्स को पता था कि अब ये वार हम नहीं जीतने वाले, मान लीजिए हैदर अली के साथ ये फर्स्ट वार थी एंग्लो मैसूर वार, तो यहाँ पर ब्रिटिशर्स को लगेगा कि ये वार हम नहीं जीतेंगे, तो ये क्या करते थे, इस वार को ख़त्म करते थे और एक ट्रीटी साइन करते थे। ट्रीटी साइन में क्या होता था, या तो कुछ एरिया ले लेते थे, या मान लीजिए यहाँ पर कोई एरिया नहीं, कुछ नहीं, एक फ्रेंडशिप रिलेशन एस्टेब्लिश करते थे और ट्रीटी साइन कर लेते थे। अब इस ट्रीटी के बाद ब्रिटिशर्स क्या करते थे, कुछ ये जो इस पर्सन की हैदर अली की कमजोरियों के ऊपर वर्क करते थे, क्या इसकी वीकनेस है और इसको किस तरह से हराया जा सकता है। देन सेकेंड वार होती थी। अब सेकेंड वार, वार में जो हैदर अली था वो अनफॉर्चुनेटली इसकी डेथ हो जाती है क्योंकि कैंसर होता है हैदर अली को। देन लीड करते हैं टीपू सुल्तान। अब टीपू सुल्तान जो थे वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर लीडर होते हैं और ब्रिटिशर्स चाहते हैं टीपू सुल्तान को हराना। तो टीपू सुल्तान का जो एक जो बेस्ट इसकी पॉलिसीज़ थी कि इन्होंने अपनी एम्बेसीज को फॉरेन में इस्टेब्लिश कर रखा था, है ना। अब जैसे नेपोलियन की हेल्प लेना चाह रहे थे, बट नेपोलियन को ब्रिटिशर्स ने वहाँ पे हरा दिया, है ना। और ये एक पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की जो इस पर ये वर्क करते थे, मतलब ट्रीटी साइन करी, देन वीकनेस पे वर्क किया सामने वाले की और उसको फिर हरा दिया। और सेम इसी टैक्टिक्स के साथ ये चलते हुए पूरा का पूरा भारत जीत जाते हैं। लेकिन यहाँ पर होता क्या है, देखिए आज हम क्या पढ़ेंगे, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ। ये है हमारा प्यारा भारत, मान के चलिए, वैसे इतनी अच्छी मेरी ड्राइंग है नहीं कि मैं इंडिया को बना सकूँ, बट आप मान लीजिए अभी के लिए। अब ये जो आपका जो वेस्ट वाला एरिया है, वेस्ट वाला एरिया, यहाँ पर रूल करते थे सिख्स, और जो आपका ये जो ईस्ट वाला एरिया यहाँ पर रूल करते थे ब्रिटिशर्स, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया कि बंगाल जीत चुके थे, मैं ये करवा चुका हूँ, और जो मैसूर वार है ये इसके थ्रू ये मैसूर को जीत जाते हैं। फिर मराठा वार में मराठास को यहाँ हरा देते हैं और दिल्ली तो खैर मराठास के कब्जे में था तो दिल्ली तक इनका रूल होता है। और दिल्ली में मान के चलिए अगर मुगल हैं, वो भी हमने डिस्कस किया था, मुगल एक तरह से पपेट का रोल कर रहे हैं या फिर पेंशन पर जी रहे होते हैं ब्रिटिशर्स की। अब जो सिख कम्युनिटी है इसके साथ ब्रिटिशर्स को बहुत ही आ, मतलब यहाँ पर आप कह के चलो कि ब्रिटिशर्स डरते थे सिख सिख्स पर वार करते हुए, क्योंकि यहाँ पर राज कर रहे थे maharaja_ranjit_singh और बहुत ही स्ट्रॉन्ग ये रूलर रहे हैं maharaja_ranjit_singh। अब यहाँ इनके बारे में हम पढ़ेंगे तभी हमें समझ में आएगा एक्चुअली में एंग्लो सिख वार है क्या। ठीक है गाइस, अब जो maharaja_ranjit_singh हैं ये अपने आप को इस्टेब्लिश कब करते हैं, कौन सी ये मिसल से बिलोंग करते हैं। अच्छा, मिसल से याद आया, देखिए आपको थोड़ा सा एक ब्रीफ आइडिया देता हूँ मैं। जब हमारे जितने सिख गुरुज हुए उसके बाद जो सिख पंथ है या फिर अकाल तख्त को संभालता है दल खालसा। अब दल खालसा हम काफ़ी ब्रीफ में नहीं पढ़ रहे, जस्ट मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ। दल खालसा के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर हुए कपूर सिंह। अब कपूर सिंह जो लीडर थे दल खालसा के, इन्होंने सिख्स को एस्टेब्लिश करना स्टार्ट कर दिया था। मतलब हुआ क्या था, 1733 से पहले जो मुगल्स थे और जो सिख्स थे इनके बीच में कन्फ्लिक्ट चलता रहता था। जो मुगल्स थे वो भी नहीं चाहते थे सिख्स अपने आप को एस्टेब्लिश करें, और जो सिख्स थे वो चाहते थे कि यहाँ पर मुगल्स को हम किस तरह से अपना एरिया ना दें। मतलब यहाँ पर दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट चलता था। सिख्स गुरीला वार्स या कुछ टैक्टिक्स के थ्रू मुगल्स को हरा देते थे या इनको एक तरह से स्टेबल यहाँ पर रूल करने नहीं देते थे पंजाब में, और अपने अकाल तख्त और जितना भी बेसिकली अपने अपने एरिया या फिर अपने जो अपने धर्म या अपने लोगों की रक्षा करते थे बहुत अच्छे से सिख्स। अब 1733 में जो मुगल्स हैं वो वीक हो जाते हैं और मोहम्मद शाह रंगीला के टाइम में एक यहाँ पर इनके कमांडर इन चीफ होते हैं जिनका नाम है जाकरिया खान। ये नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, जाकरिया खान। अब जाकरिया खान और नवाब कपूर सिंह, मतलब कपूर सिंह की, कपूर सिंह जी के बीच में एक डील साइन होती है, एक फ्रेंडशिप रिलेशनशिप बिल्टअप होता है, और जाकरिया खान नवाब का टाइटल देते हैं किस किनको, कपूर सिंह जी को। अब कपूर सिंह जी के अंडर बेसिकली कंबाइंड फोर्स चल रही होती है या फिर कंबाइंड दो ग्रुप में डिवाइड होता है दल खालसा, एक है तरुणा दल और एक है बुधा दल। तरुणा दल आप ऐसे समझ लीजिए जो अंडर फोर्टी हैं, जो सिख कम्युनिटी में अंडर फोर्टी होते थे वो तरुणा दल का पार्ट बनते थे, और जो एक्सपीरियंस्ड प्लस फोर्टी होते थे वो बुधा दल का पार्ट बनते थे, और इनको लीड कर रहे थे नवाब कपूर सिंह। अब नवाब कपूर सिंह जी के पास जो अकाल तख्त या फिर सिख कम्युनिटी की जो भाग दौड़ है या दल खालसा की जो भाग दौड़ है वो चली जाती है जस्सा सिंह आलूवालिया के पास। ये भी बहुत स्ट्रॉन्गेस्ट एक तरह से हम समझें कि स्ट्रॉन्गेस्ट ये भी एडमिनिस्ट्रेशन संभालते थे, और इन्होंने अपने समय में दिल्ली के रेड फोर्ट पर खालसा फ्लैग को भी लहराया था। अब मुगल्स इतने वीक हो चुके हैं, हम मराठास में पढ़ चुके हैं, मराठास की तरफ से भी ये इनिशिएटिव लिया गया था कि मराठास का फ्लैग यहाँ पर रेड फोर्ट पर लगा दिया गया था, और then Jassa Singh Ahluwalia जी ने खालसा फ्लैग को लगा, लगाया था। और इस टाइम यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एक तरह से आप कह सकते हो कि ये एक विक्ट्री थी सिख कम्युनिटी की। और उसके बाद हम देखें कि दल खालसा एक मिसल्स के रूप में वर्क कर रहा था, मतलब ट्वेल्व मिसल्स वर्क कर रही थी पंजाब में, और अपनी अपनी मिसल्स ये सारे के सारे जो लीडर्स होते थे इन मिसल्स के वो संभालते थे। लेकिन इनके बीच में भी कन्फ्लिक्ट चलता रहता था। अब इसमें से एक मिसल थी जो हालांकि दल खालसा का पार्ट नहीं थी, बट फिर भी हम कंसिडर करके चलेंगे ट्वेल्व मिसल्स थी। जो फुल्किया मिसल है ये अलग ही चलती थी, पटियाला की मिसल है ये, और बाकी मिसल अलग चलती थी। और फुल्किया मिसल अटैक करती रहती थी इन मिसल्स पे, और इन मिसल्स में भी आपस में कुछ ऐसा बनती नहीं थी, ठीक है। या आप ऐसे कहो कि एक स्ट्रॉन्ग लीडर नहीं था जो इन मिसल्स को एक ही आ, एक, एक, एक ही किंगडम में लेकर आए या एक ही राजा के अंडर लेकर आए, ठीक है। अब ये मिसल कौन कौन सी है, जैसे आलू वालिया मिसल है और सिंहपुरिया मिसल है, सुकर चकिया मिसल है, ये इंपॉर्टेंट है और आज हमने इसी के ऊपर वर्क करना है। मतलब ये maharaja_ranjit singh जी की मिसल है और इसके बारे में तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है। देन निशान वालिया मिसल है, भंगी मिसल है। भंगी मिसल तो जब maharaja_ranjit singh जी अटैक करते हैं तो भंगी मिसल वाले भाग ही जाते हैं, ठीक है। उसके बाद नक, नकाई मिसल है, डल्ले वालिया मिसल है, शहीद मिसल है, तो बहुत सारी मिसल्स हैं, लेकिन इनको लीडरशिप मिलती है जब maharaja_ranjit singh जी यहाँ पर रूल करते हैं। ये सारी की सारी मिसल्स को एक, एक ही दायरे में लेकर आते हैं, एक ही किंगडम के अंडर लेकर आते हैं, और डेट्स वाई सभी की सभी मिसल्स हैं वो रंजीत सिंह जी को टाइटल देते हैं महाराजा का। या फिर आप ऐसे करो, ऐसे कहो कि maharaja_ranjit singh जी सभी मिसल्स को अपने अंडर लाने के बाद अपने आप को टाइटल देते हैं महाराजा का, और सब एक्सेप्ट भी करते हैं इस चीज़ को। ये होता है 1801 में जब लाहौर में अपनी कैपिटल शिफ्ट करते हैं maharaja_ranjit singh। तो ये जो हुआ, maharaja_ranjit singh ने आ, सभी को अपने अंडर लेकर आए, लाहौर में अपनी कैपिटल शिफ्ट करी। लेकिन इससे पहले हम जान, जानेंगे सुकरचकिया मिसल के बारे में, ठीक है। और थोड़ा सा इतिहास जानना जरूरी है। maharaja_ranjit singh जी के जो एंसेस्टर्स थे, देखिए सुकरचकिया मिसल का जो राइस है आ, वो बेसिकली होता है जब बुद्ध सिंह यहाँ पर रूल करते हैं। अब बुद्ध सिंह कौन थे? बुद्ध सिंह गुरु गोविंद सिंह जी के अंडर बहुत सारी बैटल लड़ी, बंदा बहादुर सिंह जी के अंदर इन्होंने काफ़ी बैटल लड़ी। 1780 में इनकी डेथ हो जाती है। देन भाग दौड़ जाती है सारी सुकरचकिया मिसल की सरदार नोद सिंह जी के पास। अब सरदार नोद सिंह जी भी बहुत पावरफुल होते हैं और ये किसके अंडर वर्क करते हैं? नवाब कपूर सिंह जी के अंडर। उसके बाद नोद सिंह की डेथ के बाद ये जो इनकी डेथ होती है 1752 में, उसके बाद भाग दौड़ जाती है सारी की सारी इनके एल्डेस्ट सन चरत सिंह के पास। अब जो चरत सिंह हैं उनके सन होते हैं महा सिंह, और महा सिंह यहाँ पर रूल कर रहे होते हैं। अब महा सिंह सुकरचकिया मिसल के कमांडर होते हैं, याद रखना। अच्छा, समटाइम्स क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से रूलर ने, सुकरचकिया रूलर ने अपनी कैपिटल को शिफ्ट करा था गुजरांवाला, तो याद रखना चरत सिंह। अच्छा, अब हम पढ़ रहे थे महा सिंह के बारे में। अब महा सिंह जो थे उनके बेटे होते हैं maharaja_ranjit singh, और महा सिंह की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाती है जब maharaja_ranjit singh सिर्फ 12 साल के होते हैं। इनका बर्थ होता है 13 नवंबर 1780, और जब ये 1792 में महा सिंह की डेथ हो जाती है तो सारा का सारा जो दावेदार है, वो जो सारा का सारा जिम्मेदारी है वो maharaja_ranjit singh के पास चली जाती है।
अब देखिए महाराजा रंजीत सिंह को हम पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि इनको ना बचपन में स्मॉल पॉक्स हो जाता है और स्मॉल पॉक्स होने की वजह से ये अपनी एक आंख खो देते हैं, ठीक है। एंड, uh, अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, मात्र तेरह साल की उम्र में, जैसे बारह साल की उम्र में मैंने बताया ना इन्होंने अपने फादर को खो दिया, और तेरह साल की उम्र में महाराजा रंजीत सिंह के ऊपर कोई अटैक कर देता है और वो पर्सन का नाम याद रखना हसमत खान। अब हसमत खान को महाराजा रंजीत सिंह तेरह साल की उम्र में हरा देते हैं। आप इमेजिन करो कि तेरह साल की उम्र में महाराजा रंजीत सिंह ने हसमत खान को हरा दिया, पंद्रह साल की उम्र में टीपू सुल्तान बैटल लड़ रहे हैं और हम अभी तक <laughs> क्या कर रहे हैं। तो हमें सीखना चाहिए अपने बेसिकली इतने बड़े-बड़े जो हमारे देश में, अ, लीडर्स हुए, महाराजा हुए और जिन्होंने हमारे देश के लिए एक अहम भूमिका निभाई। और महाराजा रंजीत सिंह जी के बारे में जितना पढ़े उतना कम है हम। तो, अ, हम भी खैर बैटल लड़ रहे हैं, हम गवर्नमेंट जॉब्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अपने आप को दिन रात मेहनत कर रहे हैं और उस मेहनत को अच्छे से करिए और आप भी अपने आप को एक, एक अच्छी जगह, एक अच्छी जगह पोस्ट लेकर एस्टेब्लिश कीजिए, ठीक है। तो चलिए अभी हम महाराजा रंजीत सिंह के पर फोकस करते हैं। अब मैंने आपको बताया था स्मॉल पॉक्स हो गया था, डेट्स वाई इन्होंने अपनी एक आँख की रोशनी खो दी थी। फिर भी इनकी जो हिम्मत थी वो बहुत ही ज़बरदस्त थी, मतलब इनकी, अ, ताकत का कोई भी तोड़ नहीं था और लड़ाई लड़ने में या फिर आपको दिमाग के धनी थे ये। और इनकी शादी होती है मात्र तेरह चौदह साल की उम्र में मेहताब कौर के साथ। और इनकी जो मदर इन लॉ होती है सदा कौर, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इनकी पूरी की पूरी विक्ट्री में, ठीक है, ये ध्यान रखना। उसके बाद सदा कौर की हेल्प से महाराजा रंजीत सिंह जो हैं वो अपने आप को स्टैब्लिश करना शुरू करते हैं। और 1801 में मात्र 21 साल की उम्र में अपने आप को इस कदर एस्टेब्लिश कर लेते हैं कि पूरा के पूरे जो मिसल्स हैं, 12 मिसल्स इनके अंडर चली जाती हैं और ये अपने आप को एक टाइटल दे देते हैं महाराज का, महाराजा रंजीत सिंह, और इनको लॉयन ऑफ पंजाब भी कहा जाता है। अब देखते हैं यहाँ पर, अ, जो रंजीत सिंह जी हैं, अ, देखिए बहुत डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा महाराजा रंजीत सिंह के बारे में, बहुत कुछ है जानने के लिए, लेकिन हमें अभी पढ़ना है एंग्लो सिख वार, और एंग्लो सिख वार हमारा कंप्लीट नहीं हो सकता जब तक हमें थोड़ा सा आइडिया ना हो रंजीत सिंह जी के बारे में, ठीक है। वैसे जानने के लिए बहुत कुछ है। देखिए अब यहाँ पर 1809 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है गाइस, जो ब्रिटिशर्स हैं वो जानते थे कि महाराजा रंजीत सिंह को हराना मुश्किल है। जैसे कि मैंने आपको बताया ना, बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीडर थे ये, पूरा का पूरा जो वेस्ट जोन है वो महाराजा रंजीत सिंह के अंडर था, या फिर आप ऐसे कहो ये सतलुज दरा बह रही है और इसके इधर वाला एरिया महाराजा रंजीत सिंह जी का है और इधर वाला एरिया किसका है, ब्रिटिशर्स का है। अब ब्रिटिशर्स को पता था कि अगर हम इधर मूव करते हैं क्या पता यहाँ पे हम ही हार जाएं, जितना हमें अभी तक हमने जीता है मैसूर वाला, मराठा वाला एरिया, बंगाल वाला एरिया, पता लगे हमें हम रंजीत सिंह, रंजीत सिंह जी से पंगे ले और हम सारा का सारा एरिया हार दें, है ना। और महाराजा रंजीत सिंह जी इनको भी डर लगता था, बिल्कुल लगता था, क्योंकि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी थी ब्रिटिशर्स की और सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी थी महाराजा रंजीत सिंह की। तो इनके बीच में एक ट्रीटी साइन होती है 1809 में ब्रिटिशर्स एंड maharaja_ranjit_singh जी के बीच में। और ये ट्रीटी को कहा जाता है ट्रीटी ऑफ अमृतसर। मैंने आपको बताया ना कि बहुत ही ये क्लेवर थे ब्रिटिशर्स और इनको पता था ये बैटल हम जीत तो सकते नहीं, तो अभी के लिए क्या करते हैं, फ्रेंडशिप रिलेशन एस्टेब्लिश करते हैं। और इसमें हुआ क्या, ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर आश्वासन दिया रंजीत सिंह से कि आप अपना ये वाला एरिया संभालेंगे जो आपके पास ऑलरेडी है, सतलुज से आप इधर कभी भी अनेक्स नहीं करेंगे, मतलब सतलुज से इधर इधर आप जो मर्जी करिए वेस्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ईस्ट में आप नहीं आएंगे। तो maharaja_ranjit_singh जी ये ट्रीटी में इनकी ये शर्त मान जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जो ब्रिटिशर्स हैं उनको पता होता है कि कहीं ना कहीं हमें इनको कमज़ोर करना है। अच्छा, ये ट्रीटी किसने किसके टाइम में साइन हुई थी? मिंटो के टाइम में। मिंटो थे यहाँ के गवर्नर जनरल, याद रखना। अ, ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। शेर ए पंजाब, the lion of Punjab, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, आप पढ़ सकते हैं, आपको कम्प्लीटली यहाँ पर जो भी मैंने आपको बताया वो यही देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए, ये ट्रीटी साइन होने के बाद ब्रिटिशर्स को लगता है कि जो अ, वेस्ट वाला एरिया है, ये मैं दोबारा बनाता हूँ यहाँ पे, ये जो वेस्ट वाला एरिया, देखिए इंडिया का मैप यहाँ पर मैं थोड़ा सा अ, अच्छा नहीं बना पा रहा हूँ, हमारा प्यारा भारत बहुत ही खूबसूरत है और मेरी ड्राइंग ख़राब होने की वजह से मैं ऐसा बना रहा हूँ, तो आप बिल्कुल भी मत समझिएगा कि अ, ये मैं ऐसा जान के बना रहा हूँ, ठीक है गाइस, तो इसके लिए सॉरी। अब ये वाला जो एरिया है, अ, जो यहाँ पर आप काबुल आप लगा के चलिए, जहाँ अफगानिस्तान वाला एरिया, ठीक है, अफगान, अफगानिस्तान एरिया इस टाइम ब्रिटिशर्स के कब्जे में था और ब्रिटिशर्स ने अपना एक बंदा यहाँ पर बैठा रखा था जिसका नाम है शाह सूजा, ये इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। अब ब्रिटिशर्स को पता था कि ये वाला एरिया तो चलो ठीक है हमारे कब्जे में, वेस्ट वाला एरिया किसके कब्जे में, maharaja_ranjit_singh जी के कब्जे में, और अफगानियों के साथ बैटल चली रह-, चलता रहता था, अ, maharaja_ranjit_singh का। तो एक साइन होती है ट्रीटी, इस ट्रीटी को बहुत ही अच्छे से याद रखना। 1837 में इस ट्रीटी का नाम है ट्रिपार्टाइट ट्रीटी या अलायंस होता है, अ, तीन पर्सन्स के बीच में, एक तो maharaja_ranjit_singh और एक होते हैं शाह सूजा, ये शाह शुजा यहाँ लिखा हुआ है, और एक होते हैं ब्रिटिशर्स। और ये बेसिकली क्या ट्रीटी थी, maharaja_ranjit_singh जी से कहा गया कि कोहिनूर हीरा शाह शुजा आपको दे रहा है, इसके बदले आप काबुल पे कभी अटैक नहीं करेंगे, ठीक है जी। और ब्रिटिशर्स ने एक यहाँ पर ट्रीटी और साइन करा ली, मतलब फ्रेंडशिप, दोस्ती दोस्ती में। अब ये साइन कराने का ब्रिटिशर्स को क्या फ़ायदा हुआ, सिंपल सी बात है। देखो, अगर मान लीजिए maharaja_ranjit_singh जी यहाँ पर वीक हो जाते हैं या अल्टीमेटली maharaja_ranjit_singh की डेथ ही हो जाती है 1899 में, उसके बाद ब्रिटिशर्स को पता होता है ये एरिया तो हम जीत, जीत ही लेंगे, क्योंकि इतना महान लीडर आज तक भी पंजाब की भूमि में, खैर इसके बाद नहीं हुआ, ठीक है। तो उससे पहले थे बहुत सारे, हमारे गुरु रहे हैं और गुरु के बाद बहुत सारे लीडर हैं जैसे नवाब कपूर सिंह, आलूवालिया जी, इन बहुत से लीडर थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी सिख अंपायर को बचाने में लगा दी, या फिर हमारा पूरा का पूरा हिंदुस्तान के को बचाने में अपने आप को कुर्बान कर दिया, है ना। तो चलिए, तो वो हम बाद में डिस्कस करेंगे फिर कभी जब हम पंजाब की history डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बता रहा था कि 1839 में जब ये, सॉरी 1837 में ये साइन हुआ तो ब्रिटिशर्स को पता था कि ये वाला एरिया तो हमारे पास है ही, है ना, ईस्ट वाला, और अगर हमारे पास काबुल वाला एरिया होगा तो हमारे पास प्लस पॉइंट होगा। इन फ्यूचर अगर हम बैटल लड़ेंगे तो यहाँ से भी अपनी आर्मी उतार देंगे और यहाँ से भी अपनी आर्मी उतार देंगे। और यही एक रीज़न हुआ कि बाद में जब maharaja_ranjit_singh की डेथ हो जाती है, काफ़ी बीमार हो जाते हैं, उसके बाद डेथ हो जाती है इनकी, और डेथ होने के बाद इनके पास ऐसा कोई सक्सेसर नहीं होता सिख सिख कम्युनिटी के पास, या फिर आप ऐसे कहो कि maharaja_ranjit_singh के बाद कोई ऐसा सक्सेसर आया ही नहीं जो सिख कम्युनिटी को एक एकजुट बांध सके। फिर 12_misls में भी कोई ऐसा लीडर नहीं था, और यही एक रीज़न था कि ब्रिटिशर्स को अपर हैंड मिल गया। ब्रिटिशर्स यहाँ पर इंटरफेरेंस करना स्टार्ट कर देते हैं। साथ साथ जो सिख कम्युनिटी है इनमें रिवोल्ट होना शुरू हो जाता है, जो आर्मी है वो अपने आप को सुपीरियर समझना शुरू कर देती है, और जो नेक्स्ट सक्सेसर्स आते हैं वो वीक होते हैं, और uh, जो लास्ट में सक्सेसर बनते हैं दलीप सिंह जी, जो uh, महाराजा बनते हैं, महाराजा दलीप सिंह, ये बहुत छोटी उम्र के होते हैं। और दलीप सिंह जी के, के समय में इनकी जो मदर होती है जिंद कौर, वो सारा का सारा भागदौड़ अपने हाथों में लेती है। और जिंद कौर को लगता है कि अल्टीमेटली जो यहाँ पर हो क्या रहा है कि एक तो आर्मी में रिवोल्ट हो गया, ब्रिटिशर्स की इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तो जिंद कौर ऐलान कर देते हैं कि ये वाला जो एरिया है, जो हमारा एरिया था, ये तो हमारे पास है ही वेस्ट वाला, हम अब ईस्ट पे भी अटैक करेंगे, मतलब ब्रिटिशर्स पे अटैक करेंगे। और ब्रिटिशर्स तो चाहते ही यही थे कि हमारी तरफ से अटैक ना होकर उनकी तरफ से अटैक हो, तो ब्रिटिशर्स ने कहा ओके मोस्ट वेलकम, आप अटैक कीजिए। और इस बैटल में हुआ क्या, anglo_sikh_wars में जो सिख सिख्स हैं वो बुरी तरह हार जाते हैं। अब मैं आपको कंप्लीट डिस्क्राइब करता हूँ। देखो यहाँ पे दो बैटल तो लिखी हुई हैं। फर्स्ट anglo_sikh_wars में पांच बैटल हुई थी, एक तो बैटल ऑफ मुदगी, एक फिरोज शहर, और एक बैटल आपने याद रखना है बैटल ऑफ बादोवल, और एक बैटल हुई थी बैटल ऑफ अलीवल, और एक मैं ऊपर लिख रहा हूँ यहाँ पे बैटल ऑफ सबरोन। अब जो बैटल ऑफ सबरोन है वो जीते हैं सिख, बैटल ऑफ मुदगी जीते हैं ब्रिटिशर्स, और बैटल ऑफ फिरोज शहर जीते हैं, फिरोज शहर तो जीते हैं ब्रिटिशर्स, और उसके बाद बैटल ऑफ बडोवल जीते हैं सिख्स, और अलीवल भी कौन जीते हैं, ब्रिटिशर्स। तो ये बेसिकली अगर हम देखें रिजल्ट क्या निकलता है तो ब्रिटिशर्स का यहाँ पे अपर हैंड रहता है। अब जब यहाँ पर ब्रिटिशर्स का अपर हैंड रहता है तो ब्रिटिशर्स इनसे कुछ ट्रीटी होती है। अब मैंने आपको बताया था ना हर बार के बाद ट्रीटी होती है, तो ट्रीटी कौन कौन सी होती है आपने याद रखना है। पहली ट्रीटी का नाम है ट्रीटी ऑफ लाहौर, ये इसकी डेट भी याद रखना, ट्रीटी ऑफ लाहौर की ये डेट भी पूछ ली जाती है, 9 मार्च 1946। और एक फर्स्ट anglo_sikh_wars में सेकंड ट्रीटी भी आपने याद रखनी है, ट्रीटी ऑफ भारीवाल, ये दोनों 1946 में हुई थी, ठीक है। दो ट्रीटी थी, दोनों आपने याद रखनी है। अच्छा, मैं आपको बता रहा था इस ट्रीटी में हुआ क्या, डेढ़ करोड़ रुपीस, बहुत बड़ा अमाउंट होता है, ये सिख, सिख्स को देना पड़ा। किसको देना पड़ा? ब्रिटिशर्स को। साथ साथ कुछ एरियाज देने पड़े, जैसे जलंधर वाला एरिया दे देना पड़ा, और साथ साथ एक जम्मू कश्मीर वाला एरिया था, वो एक ट्रेटर था सिख कम्युनिटी में, गुलाब सिंह, उसके पास चला जाता है। अब ये अगर आप सिख history पढ़ोगे ना, आ, मतलब पूरा एंग्लो सिख वार को अच्छे से पढ़ोगे, maharaja_ranjit_singh के बारे में पढ़ोगे, तो बहुत डिटेल में आएगा ये, ये नाम, इस, इसे क्वेश्चन आते हैं। लेकिन अभी के लिए आप सिर्फ इतना ही समझिए, ये ट्रेटर था, इसको ब्रिटिशर्स ने कुछ पैसे लेकर जम्मू एंड कश्मीर दे दिया था, बस इतना समझ लीजिए। और डेढ़ करोड़ लेते हैं सिख कम्युनिटी से ब्रिटिशर्स। साथ साथ कौन कौन से एरिया लेते हैं मैं आपको बता रहा हूँ, वो आपने यहाँ पर लिखने हैं। एक तो जलंधर वाला एरिया, एक आप यहाँ पे याद रखेंगे हजारा वाला एरिया, एंड साथ साथ आर्मी पर लिमिट लगा दी गई। अब देखिए आर्मी, जब maharaja_ranjit_singh की डेथ होती है तो आर्मी होती है अस्सी हज़ार के आसपास, और जब ये बैटल स्टार्ट होती है तो आर्मी हो जाती है अप्रोक्स वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास। तो एक बहुत बड़ा ह्यूज यहाँ पर देखने को मिलता था हमें आर्मी का एक ये फिगर, और इस फिगर को कम कर दिया गया, रिड्यूस कर दिया गया। ब्रिटिशर्स ने कहा आप इतनी बड़ी आर्मी क्या करोगे, अब तो हमने आपके साथ ट्रीटी कर ली, अब आपको इतनी आर्मी की ज़रूरत ही नहीं है, तो आप ये आर्मी को रिड्यूस करो, बीस हज़ार करो यहाँ पर, ठीक है। तो इनको ये बात माननी पड़ी, डेढ़ करोड़ ही ले लिया तो अब आर्मी का खर्चा कहाँ से निकलेगा, और साथ साथ इतने बड़े बड़े एरियाज बीच में ले लिए, जम्मू कश्मीर चला गया और बीस हज़ार, बीस हज़ार आर्मी हो गई, ठीक है। तो और एक पर्सन को अपॉइंट कर दिया, ये इंपॉर्टेंट है, इसका हम अभी जिक्र करेंगे, हेनरी लॉरेंस का। और ये पर्सन को अपॉइंट करा गया कि आप अपने अपने एम्पायर में इस पर्सन को इंपॉर्टेंट पोस्ट दें। और ये पर्सन एक तरह से आप ऐसे कि, कि ऐसा समझिए कि ब्रिटिशर्स को हर अंदरूनी बात बताता था ये पर्सन, मतलब आप एज ए गवर्नर की अपॉइंटमेंट समझिए हेनरी लॉरेंस की, ठीक है। और इसके बाद होता क्या है, सेकंड एंग्लो सिख वार होता है। देखिए ये मैंने आपको बताया ना, area of Jammu Kashmir was given to traitor Gulab Singh. और सेकंड एंग्लो सिख वार यही समझा देता हूँ आपको। अच्छा, ये सारा कुछ लिखा हुआ है इन नोट्स में, आप अच्छे से पढ़ लेना। मैं जस्ट आपको एक स्टोरी की फॉर्म में इसलिए समझा रहा हूँ कि आपको अच्छे से याद रहे, ठीक है। Okay, second Anglo Sikh war होता है नाइनटीन फोर्टी, सॉरी नाइनटीन फोर्टी नाइन, तो ये तो मैं अपने देश की आज़ादी की बात कर रहा हूँ, ये होता है एटीन फोर्टी नाइन में, चलिए हो जाता है कई बार, एटीन फोर्टी नाइन में। और इस बैटल के दौरान हुआ क्या, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए रीजंस क्या हैं बैटल के, है ना। जैसे हमने एटीन फिफ्टी सेवन के भी रिवोल्ट पढ़ने हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके भी हम रीज़न समझेंगे और नेक्स्ट वीडियो में उसी के रीज़न समझेंगे, doctrine of lapse, subsidiary alliance और बहुत सारे रीज़न थे, उसको अच्छे से समझेंगे। फिर रिवोल्ट को अच्छे से स्टडी करेंगे, फिर क्राउन रूल पर जब रूल शिफ्ट होता है उसको स्टडी करेंगे।
ठीक है गाइस, तो रीजंस क्या थे एंग्लो सिख वार के, मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो क्या हुआ, डिससेटिस्फेक्शन। अब जो जितने भी एग्रीमेंट साइन हुए, जितने भी ट्रीटी साइन हुई, इससे सिख कम्युनिटी खुशी नहीं थी। अब सेटिस्फेक्शन ना हो अगर सिख कम्युनिटी में तो ये बहुत जल्दी गुस्से में आ जाते हैं, है ना। सिख कम्युनिटी को बिल्कुल मंजूर ही नहीं होता कोई इन पर रूल करे, कोई इनको इनके इनके इनको किसी के अंडर चलना पड़े, ठीक है। उस टाइम इस तरह का एक डिससेटिस्फेक्शन देखने को मिला। और साथ साथ यहाँ पर एक काउ इशू हो गया। अब काउ इशू क्या हुआ मैं आपको बताऊंगा अभी डिटेल में। और बहुत सारे रिवोल्ट हुए, जैसे सबसे बड़ा रिवोल्ट था मुल्तान वाला। अब मुल्तान या फिर आप ऐसे लिखो अदर रिवोल्ट्स भी लिख लो। और जो काउ इशू हुआ था ये क्या हुआ, हेनरी लॉरेंस नाम का एक पर्सन था जो मैंने आपको बताया था ना, गवर्नर अपॉइंट किया था फर्स्ट ट्रीटी के दौरान। इस बंदे ने आ, मतलब ये एक जा रहा था जगह से और यहाँ पर बहुत सारी गायें खड़ी थी और एक एक गाय को ये मार देता है और यहाँ पर लोगों ने पथराव शुरू कर दिया हेनरी लॉरेंस के ऊपर। और आपको पता है जो गायें हैं, काऊ है, वो बेसिकली हिंदू और सिख को बहुत प्रिय है और इवन हिंदू तो एज अ गॉड मदर लेकर चलते हैं काऊ को, है ना। और हमारे देश में जो धर्म है वो उसको बहुत अच्छे से फॉलो किया जाता है। अच्छी बात है, धर्म को फॉलो भी करना चाहिए। तो सभी धर्म को हमें अच्छे से जो प्रैक्टिस करते हैं जो भी धर्म, उसकी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी हमें सिखाता है। उसके बाद अब यहाँ पर ये जब दंगे हो जाते हैं, एक तरह से रिवोल्ट हो जाता है, तो हेनरी लॉरेंस के ऊपर जब पथराव होता है तो ब्रिटिशर्स इमीडिएटली हेनरी लॉरेंस को तो हटा देते हैं, ठीक है। हटाने के बाद यहाँ पर जो पर्सन दिखता है हेनरी लॉरेंस को कि हाँ इस बंदे ने सबसे ज़्यादा पत्थर मारे या इस बंदे की वजह से ये दंगे भड़के, वो एक ब्राह्मण होता है, उसको फांसी दे देते हैं। तो और ज़्यादा यहाँ पर एक गुस्से की भावना आ जाती है पंजाब में कि भाई ये हमारे साथ क्या कर दिया, एक तो गलती करी है, एक तो गाय को मार दिया, ऊपर से जिस बंदे ने यहाँ पर विद्रोह करा उसको फांसी दे दी। और इस वजह से एक डिससेटिस्फेक्शन हमें देखने को मिली। और अल्टीमेटली क्या होता है, 1849 में एंग्लो सिख वार टू होता है। और इस वार के बाद पूरा का पूरा पंजाब एनेक्स हो जाता है किसके अंडर, ब्रिटिशर्स के अंदर। पहले मैं आपको बता देता हूँ, चार बैटल हुई थी एंग्लो सिख वार टू में। ये चारों बैटल आपको याद रखनी है। रामनगर की बैटल एंड साथ साथ एक बैटल हुई थी चिलियावाला, और एक बैटल थी गाइस मुल्तान की, और एक बैटल थी गुजरात की। गुजरात में ये लास्ट आई थी सिख सिक्स की सिख कम्युनिटी के, की, की तरफ से कि हम ब्रिटिशर्स को हरा देंगे। और इस सिख इस बैटल में सिख कम्युनिटी ने अपना पूरा दमखम लगा दिया था, लेकिन फिर भी ये कुछ नहीं कर पाए थे क्योंकि ब्रिटिशर्स के पास मॉडर्न फैसिलिटीज़ थी, मतलब modern guns, artillery guns and एक बहुत एक ह्यूज आर्मी थी। इस वजह से ये इस बैटल में जीत नहीं पाए थे। लेकिन आपने एक लाइन जरूर सुनी होगी, सवा लाख से एक लड़ाऊँ, है ना। कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स डरते भी थे सिख कम्युनिटी से, और सिख की जो बहादुरी है वो तो हम सब जानते हैं, जो इन्होंने बलिदान दिए हैं सिख टेन सिख गुरुज ने, और उसके बाद जितने भी अकाल तख्त के जो लीडर्स आए हैं, नवाब कपूर सिंह, जस्सा सिंह आहलूवालिया या मिसल्स के लीडर हैं, और हमारे लॉयन ऑफ पंजाब maharaja_ranjit_singh। तो ये चारों बैटल हारने के बाद जो आ, हमारे महाराजा होते हैं जिनके पास ये पूरा का पूरा पंजाब जाता है, दलीप सिंह, बहुत ही छोटी उम्र के होते हैं दलीप सिंह। उस टाइम इनको कुछ नहीं पता होता क्या चल रहा है क्या नहीं, क्योंकि इनकी मदर ही लीड कर रही होती हैं सारी बैटल्स में। जिंद कौर, जिंद कौर को ब्रिटिशर्स, जैसे हमने देखा था ना मराठा में कि जो मराठा के पेशवा होते हैं उनको कानपुर के एक छोटे सी जगह में बिठूर में यहाँ पर आ, रहने के लिए मजबूर कर देते हैं। ऐसी जो जिंद कौर है इनको नेपाल में रहने के लिए मजबूर कर देते हैं ब्रिटिशर्स, और दलीप सिंह को साथ में ले जाते हैं इंग्लैंड। और कहा जाता है कि दिलीप सिंह ने वहाँ जाकर धर्म भी कन्वर्ट करा, सिख कम्युनिटी से ये कन्वर्ट करके क्रिश्चियन कम्युनिटी में चले जाते हैं, बाद में शादी करते हैं, दो शादियाँ होती हैं इनकी, एक रॉयल लाइफ जीते हैं। लेकिन जब इनको पता लगता है कि मैं इतनी बड़ी कम्युनिटी का एक, एक महाराजा था और मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है, तो इन्होंने रिवोल्ट करना स्टार्ट करा। और इनके बारे में बहुत कुछ है जानने के लिए, हम पढ़ेंगे डिटेल में। और महाराजा दिलीप सिंह की जो बाद में रिवोल्ट के जो एक्शन थे वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहे। अब देखिए महाराजा दलीप सिंह ने कोहिनूर हीरा भी किसको गिफ्ट कर दिया था? क्वीन ऑफ इंग्लैंड को। तो कोहिनूर हीरा ये चुरा कर नहीं लेके गए थे, ये हमारे जो महाराज थे दिलीप सिंह, इन्होंने जब एनेक्सेशन साइन करा तो डायमंड, जो कोहिनूर डायमंड है वो भी किसको दे दिया था? क्वीन ऑफ इंग्लैंड को। ठीक है जी। और होपफुली आपको इस सेशन में बहुत कुछ जानने को मिला होगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया ना, ब्रिटिश फाइव लाख रुपीज़ देते थे एनुअली दिलीप सिंह को एक रॉयल लाइफ जीने के लिए, है ना। तो ये मैं आपको बता ही चुका हूँ डिटेल में। और इस पूरी की पूरे आपको सेशन की पीडीएफ मिलेगी हमारे Telegram Channel पर, और बहुत सारा आपको यहाँ पर सभी सभी जितने भी वीडियोस हैं उसकी पीडीएफ मिलेगी। Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए और जितने भी आपके डाउट्स होते हैं, मान लीजिए कि इस सेशन के दौरान अगर आपने कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए क्वेश्चन, मैं वहीं पर आपको आंसर दूंगा। ठीक है, तो चलिए guys, thank you so much.